So welcome everyone, welcome to civil centric. तो जैसा कि हमने पहले देखा था, पिछले लेक्चर में मैंने आपसे बात की थी कि जो भी कंसेप्ट्स हमने पढ़े, जो भी बेसिक डेफिनेशंस हमने पढ़ी हैं और उन डेफिनेशंस को, उन प्रॉपर्टीज को आपस में कोरिलेट किया है, तो अब उन प्रॉपर्टीज और उन कोरिलेशंस के बेस पे कुछ न्यूमेरिकल्स हमको देखने थे। तो जरा देखते हैं कुछ बेसिक लेवल के न्यूमेरिकल्स और किस तरीके से हम उन फॉर्मूलों को जो हमने ऑलरेडी डिराइव करके देखे हुए हैं, उन फॉर्मूले को हम न्यूमेरिकल्स में कैसे यूज कर सकते हैं, जरा देखते हैं। ये आपकी स्क्रीन पे एक पहला सवाल है। सवाल आपसे कह रहा है a soil sample has a porosity of 40%। जो जो चीजें सवाल में लिखी है ना, उन चीजों को यहां पे नोट डाउन करें आप खुद से, मजा आएगा उससे। क्या क्या दे रखा है, एक एक लाइन पढ़ते जाइए और उस लाइन में क्या डेटा आपको दे रखा है वो डेटा जरा फटाफट नोट करते चले। A soil sample has a porosity of 40%। मुझे पता है पोरोसिटी को मैं एन से लिखता हूं, तो मैंने लिख दिया भैया एन की वैल्यू 40% दे रखी है। The specific gravity of the solids is 2.7। Specific gravity of solids को जी से लिखते थे, ये 2.7 दे रखा है। कैलकुलेट क्या क्या करना है आपको। कैलकुलेट पहला सवाल बोल रहा है वॉइड रेशियो निकाल के बता दो, निकाल देंगे। दूसरा सवाल बोल रहा है ड्राई डेंसिटी निकाल के बता दो, निकाल देंगे। तीसरा सवाल बोल रहा है unit weight if the soil is 50% saturated. आपको सॉइल का यूनिट वेट बताना है कब, जब आपकी सॉइल 50% सैचुरेटेड है। कहने का मतलब क्या, देखिए सवाल से कंसेप्ट को रिवाइज करिए। सवाल में बोल रहा है कि जो सॉइल आपकी है दैट इज 50% सैचुरेटेड। क्या मैं बोल सकता हूं ये सॉइल पार्शियली सैचुरेटेड कंडीशन में है? 50% सैचुरेटेड बोला ना, तो क्या मैं बोल सकता हूं ये सॉइल पार्शियली सैचुरेटेड कंडीशन में है? मतलब सॉइल थ्री फेज सिस्टम में एग्जिस्ट कर रही है। याद करिए पुरानी चीजों को कोरिलेट करना अब हमको इन सवालों के थ्रू। जब मेरी सॉइल 50% सैचुरेटेड है मतलब पूरी तरीके से सैचुरेट नहीं हुई है, और अगर मेरी सॉइल पूरी तरीके से सैचुरेट नहीं हुई है तो मैं बट ऑब्वियस सी बात है बोल सकता हूं कि मेरी सॉइल पार्शियली सैचुरेटेड है। तो यूनिट वेट पूछ रहा है जब मेरी सॉइल 50% सैचुरेटेड है, क्या मैं बोल सकता हूं कि वो मुझसे बल्क यूनिट वेट निकालने की बात कर रहा है? क्योंकि बल्क यूनिट वेट का मतलब याद करो, बल्क यूनिट वेट होता था एक ऐसी सॉइल का टोटल वेट और टोटल वॉल्यूम का रेशियो जो कि पार्शियली सैचुरेटेड होती थी, जो कि थ्री फेज सिस्टम में होती थी। तो मुझे गामा की वैल्यू निकालनी है, गिवन है कि सॉइल 50% सैचुरेटेड है।
तीसरा सवाल था ये। और चौथा सवाल बोल रहा है आपको यूनिट वेट निकालना है जब आपकी सॉइल कंप्लीटली सैचुरेटेड है। क्या मतलब हुआ? सॉइल के कंप्लीटली सैचुरेटेड का क्या मतलब होता है भैया? कंप्लीटली सैचुरेटेड का मतलब है S की वैल्यू वन है, और जब S की वैल्यू वन होती है तो सॉइल टू फेज सिस्टम में होती है। कैसी? फुल्ली सैचुरेटेड। और उस फुल्ली सैचुरेटेड सॉइल का total weight upon total volume क्या कहलाएगा? Saturated unit weight. तो चौथी चीज आपको क्या निकालनी है? Gamma saturated. अभी तो मैंने सिर्फ इस क्वेश्चन को डिकोड किया है, मैंने अभी सवाल नहीं सॉल्व किया। मेरे को तो सवाल में जो जो चीजें दे रखी थी ना, उसको मैंने यहां पर बोर्ड पे एक साथ लिख लिया। तो मुझे सॉइल की पोरोसिटी दे रखी थी, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा था, मुझसे बोल रहा था कि वॉइड रेशियो निकाल के बता दो, ड्राई यूनिट वेट या ड्राई डेंसिटी निकाल के बता दो, बल्क यूनिट वेट निकाल के बता दो जब सॉइल 50% सैचुरेटेड है, और सॉइल का सैचुरेटेड यूनिट वेट निकाल के बता दो। निकालते हैं, देखते हैं जरा कैसे निकाला जाएगा, जरा ध्यान से देखेंगे बेटा, क्योंकि बहुत ही बेसिक लेवल के सवाल हैं ये अभी, तो आपको बहुत ज्यादा तकलीफ आएगी भी नहीं और बहुत आराम से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे आपके। सबसे पहला वॉइड रेशियो निकालने की कोशिश करते हैं। मुझे सॉइल की पोरोसिटी दे रखी है और मैंने एक फॉर्मूला डिराइव किया था जिसमें मैंने देखा था कि जो E होता है वो n upon one minus n के बराबर होता है। ये डिराइव किया हुआ है हमने। मुझे n की वैल्यू तो दे रखी है ना भैया। एक और चीज याद रखिएगा, कोई भी वैल्यू जो आपको परसेंटेज में दी जाए उसको न्यूमेरिकली कन्वर्ट कर लीजिएगा। परसेंट में कोई सी भी वैल्यू सब्स्टिट्यूट नहीं करनी है आपको किसी भी जगह पे। परसेंटेज को आप उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू में कन्वर्ट कर लें, उसके बाद ही सब्स्टिट्यूशन करें। 40% दे रखा है मतलब 0.4 पुटअप कर दो यहां पे। तो जरा देखिए E बराबर हो जाएगा 0.4 अपॉन 1 माइनस पॉइंट फोर। बोलो भैया, n की जगह पे 0.4 पुटअप कर दिया मैंने, तो ये बना मेरे पास 0.4 अपॉन 0.6, चार बटा छह, चार बटा छह कितना होता है? Point six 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 ऐसा आ जाएगा। तो उसको मैं 0.67 लिख दे रहा हूं। ये आ गया मेरा इस सॉइल का वॉइड रेशियो। बोले भैया कोई तकलीफ इसमें? वॉइड रेशियो निकालने को बोला था ना, ये निकाल दिया मैंने, ये आ गया मेरा आंसर।
ये पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया मेरा, जिसमें मेरे से वॉइड रेशियो पूछा था, ये वॉइड रेशियो निकाल दिया। बहुत ही सिंपल सवाल, मतलब एक क्वेश्चन में बेसिकली चार क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं हम, एक साथ चारों क्वेश्चन नहीं पूछेगा GATE में आपसे, ये भी मान लीजिएगा। मैंने तो क्या किया भाई, एक डेटा था, उस डेटा से ये चार सवाल करने हैं हमको। तो पहला सवाल मैंने वॉइड रेशियो निकाल लिया। अगला सवाल बोल रहा है कि गामा डी निकाल के दे दो मुझे। गामा डी बोले तो ड्राई डेंसिटी बोल रहा है वो, याद करिए, शब्दों पे गौर करिए, वो ड्राई डेंसिटी निकालने की बात कर रहा है, ड्राई यूनिट वेट की बात नहीं कर रहा है। और डेंसिटी और यूनिट वेट में क्या फर्क होता है, कल मैंने बकायदा आपको पिछले लेक्चर में बकायदा इसके बारे में क्लैरिफिकेशन दिया है। तो मुझसे सवाल में वो ड्राई डेंसिटी पूछ रहा है, कैसे निकालेंगे सर ड्राई डेंसिटी को? तो जरा देखते हैं ड्राई डेंसिटी कैसे निकाला जाएगा। सवाल देख लीजिए एक बार फिर से, है ना। तो मुझे ड्राई डेंसिटी निकालनी है, तो जरा देखते हैं भैया। ड्राई डेंसिटी के लिए मैंने एक फॉर्मूला पढ़ रखा था, G gamma W upon one plus E. क्योंकि मुझे डेंसिटी निकालनी है तो याद करो गामा डब्ल्यू कितना होता था। डेंसिटी शब्द यूज कर रहा हूं मैं, यूनिट वेट नहीं। अगर यूनिट वेट बोलता तो गामा डब्ल्यू की जगह पे 9.81 kilo newton per metre cube put up करते थे। कल का लेक्चर आप रेफर करें, पिछला लेक्चर, तो आपको यह बात क्लियर हो जाएगी। और अगर मैं डेंसिटी बात कर रहा हूं तो गामा डब्ल्यू की वैल्यू या तो मैं बोलूंगा 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब या फिर 1000 केजी पर मीटर क्यूब। तो मैं दोनों तरीके से निकाल सकता हूं, क्योंकि इस क्वेश्चन में मुझे ऑप्शंस नहीं दिए थे ना, तो मैं मेरे हिसाब से गामा डब्ल्यू की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करता हूं। मेरे हिसाब से मतलब समझेंगे आप अभी। गामा डी निकालना है, जी जरा देखिए कितना दे रखा है भैया, 2.7, ई मैंने निकाल लिया है 0.67। ये दोनों चीजें यहां पे पुटअप करते हैं। जी की जगह पे पुटअप किया 2.7, 1 प्लस ई की जगह पे पुटअप किया 0.67। क्योंकि मुझसे ड्राई डेंसिटी बोल रहा था तो मैं गामा डब्ल्यू की वैल्यू 1 पुटअप कर दूं, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। बोलो भैया कोई दिक्कत? या अगर आपके दिमाग में कोई चीज दौड़ी एकदम से, तो क्या मैं इसको ऐसा भी लिख दूं, 2.7 ये जी है अपॉन 1 प्लस 0.67 ये ई था, और गामा डब्ल्यू की जगह पे thousand KG per metre cube रख दूं, क्या ही दिक्कत है, क्योंकि मुझे क्वेश्चन में ऑप्शन नहीं दिए गए थे ना, तो मैं तो दोनों आंसर आपको निकाल के बता दे रहा हूं, चाहे ऐसा करें चाहे ऐसा करें। अब जरा इसको सॉल्व करें, इसको सॉल्व करें जरा, तो क्या मिल रहा है आपको? यहां से मिलेगा gamma D is equal to 2.7 into one, one हो गया अपॉन वन प्लस पॉइंट सिक्स सेवन, तो 2.7 अपॉन 1.67। प्यार से कैलकुलेटर लीजिएगा और कोशिश करें कि आप वर्चुअल कैलकुलेटर यूज करें। मोबाइल पे भी एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा वर्चुअल कैलकुलेटर। ये वाला फिजिकल कैलकुलेटर की आदत बहुत ज्यादा ना डालें, क्योंकि GATE में आपको ये कैलकुलेटर नहीं मिलेगा। मेरे पास है इसलिए मैं यूज कर रहा हूं। तो 2.7 डिवाइडेड बाय 1.67, तो ये आ गया आपके पास 1.616। यूनिट क्या होगी गामा डी की, जरा देखें। 2.7 स्पेसिफिक ग्रेविटी था, यूनिटलेस। ई वॉइड रेशियो था, यूनिटलेस। तो आपको नहीं लगता कि इस गामा डी की यूनिट वही होगी जो इस गामा डब्ल्यू की यूनिट थी? तो इसकी यूनिट आ जाएगी 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ये एक आप, आंसर हो सकता है आपका। अगर आप केजी पर मीटर क्यूब में बात करना चाह रहे हैं तो उसमें भी कर देंगे। केजी पर मीटर क्यूब में अगर मुझे बात करनी है तो जरा देखेंगे कि क्या हो सकता है। तो मैंने बोला gamma D will be equal to 2.7 into thousand बन जाएगा 2700 अपॉन 1.67। कैलकुलेटर से सॉल्व करें तो 2700 डिवाइडेड बाय 1.67 ये आ रहा है 1616.76। यूनिट क्या भाई, जी यूनिटलेस था, ई यूनिटलेस था, तो गामा डी की यूनिट यही हो जाएगी, that is KG per metre cube. बोलते चले भैया, ड्राई डेंसिटी कि ये दोनों आंसर हो सकते हैं डिपेंडिंग कि आपको ऑप्शन में क्या दे रखा है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब वाला आंसर या केजी पर मीटर क्यूब वाला आंसर। ये दोनों आंसर करेक्ट है। अब मान लीजिए कि आपको ड्राई डेंसिटी ना बोल के ड्राई यूनिट वेट कैलकुलेट करवाता वो, तो फिर क्या चेंज करते आप? अगर आपसे भाई सवाल को जरा ध्यान से देखें तो आपको सवाल में ड्राई डेंसिटी पूछ रहा है। ड्राई डेंसिटी की जगह पे अगर ड्राई यूनिट वेट पूछता तो क्या करते? तो आप कहोगे सर कुछ और नहीं करते, हम यहां पे सिर्फ एक काम करते कि गामा डी का जो फॉर्मूला आपने बताया था तो जी की जगह पे मैंने डाला 2.7 क्योंकि मैं ड्राई यूनिट वेट निकाल रहा हूं। अब पूछा तो हमसे ड्राई डेंसिटी गया था, लेकिन मैं आपको ड्राई यूनिट वेट निकालने का भी तरीका बता दे रहा हूं। तो जी की जगह पे 2.7 डाला, 1 प्लस ई की जगह पे 0.67 डाला। अभी गामा डब्ल्यू डालना बचा है क्योंकि मुझे ड्राई यूनिट वेट निकालना है, और यूनिट वेट जहां भी आया तो गामा डब्ल्यू की वैल्यू 9.81 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब रखूंगा मैं। याद है ये बात? अगर डेंसिटी की बात हो रही है तो 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब या फिर 1000 केजी पर मीटर क्यूब रखना है। और अगर यूनिट वेट की बात हो रही है तो किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब में 9.81 रख दीजिएगा, गामा डब्ल्यू की वैल्यू, कहानी खत्म यहीं पे हो जाएगी। इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। मेरे पास ये बच रहा है 2.7 point into nine point eight one kilo newton per metre cube upon 1 plus point six seven. थोड़ा सा सॉल्व करेंगे इसको पूरा तो देखेंगे ऊपर का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा 2.7 point seven into nine point eight one और नीचे में कर दीजिएगा 1 प्लस पॉइंट सिक्स सेवन, तो इक्वल टू कितना आ जाएगा भैया? ये आ जाएगा आपके पास 15.86 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, क्योंकि भाई जी यूनिटलेस था, ई यूनिटलेस था, तो ये जो गामा डी था इसकी unit kilo newton per metre cube में आ जाएगी और ये बन जाएगा आपका answer. This is the dry unit weight of the soil. बोले भैया कोई दिक्कत? हालांकि पूछा था हमसे ड्राई डेंसिटी गया था, लेकिन तब भी मैंने आपको सॉइल का ड्राई यूनिट वेट निकाल के भी बता दिया कि ड्राई यूनिट वेट कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, अगला सवाल इसी में क्या पूछा गया था? अगला सवाल आपसे पूछा गया था कि भैया इसका मुझे यूनिट वेट निकाल के बता दो जब आपकी सॉइल 50% सैचुरेटेड है। The soil is 50% saturated और इस 50% सैचुरेशन के केस में आपको सॉइल का यूनिट वेट निकालना था। 50% सैचुरेटेड मतलब पार्शियली, भाई अगर फुल्ली सैचुरेटेड होती तो ये तो 100% होता ना, ड्राई होती तो ये 0% होता ना। ये ना ही जीरो है ना ही 100 है, इसका मतलब इसके अंदर में कुछ पानी तो है, और कुछ पानी है मतलब सॉइल कैसी है, पार्शियली सैचुरेटेड है। और सॉइल अगर पार्शियली सैचुरेटेड है तो यूनिट वेट कौन सा होता है, बल्क यूनिट वेट होता है। तो मुझसे एक्चुअल में वो बल्क यूनिट वेट पूछ रहा है जब सॉइल का सैचुरेशन कितना है, 50% का। निकाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कैसे निकालेंगे तो वो भी देख लीजिए। मुझे निकालना है गामा की value when the soil is 50% saturated.
बोले भैया, एक फॉर्मूला पढ़ा करते थे, डिराइव भी किया था हमने, gamma is equal to gamma W into G plus E S upon one plus E. Derive तो किया है ना ये फॉर्मूला। मुझे जी पता है, ई पता है, एस दे रखा है, गामा डब्ल्यू तो पता होता ही है। नहीं निकाल सकता मैं गामा? बिल्कुल निकाल सकता हूं। यूनिट वेट पूछा था तो गामा डब्ल्यू कितना रखेंगे? 9.81, क्योंकि यूनिट वेट पूछ रहा था ना। जी कितना रखेंगे? 2.7, ई कितना रखेंगे? 0.67, एस 50% दे रखा है, 50% बोले तो 0.5 into 0.5 divided by 1 plus E that is 0.67। बोले भैया इसको सॉल्व तो कर सकता हूं ना मैं आराम से। तो भाई अगर यहां से मैं गामा निकालूं तो इसको मैं सॉल्व कर सकता हूं। कैसे करेंगे इसको सॉल्व करिए तो gamma will be equal to 17.82 kilo newton per metre cube. ये कहा जाएगा मेरा इस सॉइल का bulk unit weight when the soil is 50% saturated. ये मेरा आंसर हो गया। बोलते चलेंगे, क्लियर हो गई बात। लास्ट क्वेश्चन बोल रहा था, इसी सवाल का लास्ट पार्ट जो था उसमें मुझे निकालना था unit weight if the soil is completely saturated. Completely saturated बोले तो सॉइल मेरी पूरी तरीके से, सॉइल के सारे के सारे वॉइड्स पानी से भरे हुए हैं, मतलब इस सॉइल का डिग्री ऑफ सैचुरेशन 1 है। और उस केस में यूनिट वेट क्या होता था, याद करो पुरानी बातें। जब आपकी सॉइल फुल्ली सैचुरेट होती थी उस समय का यूनिट वेट होता था सैचुरेटेड यूनिट वेट, उसका फॉर्मूला भी हमने डिराइव किया हुआ है। तो बस फॉर्मूला पता है, निकाल लेते हैं, काय की दिक्कत है। तो when the soil is fully saturated 100% मतलब 1, तो जो गामा होता है वो गामा सैचुरेटेड होता है, और इसका फॉर्मूला होता है gamma W G plus E upon 1 plus E. G भी पता है, ई भी पता है, गामा डब्ल्यू भी पता है, वैल्यू पुटअप कर दो, आंसर निकाल लो। क्योंकि यूनिट वेट बोला था तो गामा डब्ल्यू 9.81, जी 2.7, ई 0.67 upon 1 plus E that is 0.67। तो यहां से मेरा सैचुरेटेड यूनिट वेट आ जाएगा gamma saturated will be equal to, solve करेंगे इसको, 19.79 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। ये आ गया मेरा चौथे सवाल का आंसर। बोलते चलो भैया, क्लियर हो गई बात? तो ये पहला सवाल जो हमने सॉल्व किया, जिसमें चार चीजें हमसे पूछी गई थी। वॉइड रेशो निकाल दिया, ड्राई डेंसिटी निकाल दिया, ड्राई यूनिट वेट भी निकाल दिया मैंने। फिर मैंने यूनिट वेट निकाला जब सॉइल आपकी 50% सैचुरेटेड थी, और एक और यूनिट वेट निकाला जब आपकी सॉइल फुल्ली सैचुरेटेड थी। तो ये सारी वैल्यूज मेरे पास आ गई हैं और ये आपका पहला क्वेश्चन सॉल्व होता है। Clear? Moving to the next question, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या दिया गया है और क्या पूछा है। तो क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने रहा ये। क्वेश्चन नंबर 2 में बोल रहा है एक सॉइल सैंपल है which is having a specific gravity of 2.6। जो जो बोल रहा है वो लिखते चलो, क्वेश्चन थोड़ा सा आसान हो जाएगा। A soil sample is having a specific gravity of 2.6। याद करिएगा एक बात और, सवाल में सिर्फ स्पेसिफिक ग्रेविटी लिखा है, ना ही इस स्पेसिफिक ग्रेविटी से पहले एपरेंट शब्द लिखा है, ना ही इस स्पेसिफिक ग्रेविटी के बाद सॉइल सॉलिड्स लिखा है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर सिर्फ स्पेसिफिक ग्रेविटी लिखा मिल रहा है तो वो सॉलिड्स की स्पेसिफिक ग्रेविटी है, मतलब जी दे रखा है। And a void ratio of 0.78। Soil था जिसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.6 है और वॉइड रेशियो 0.78 का है। The water content in percentage निकालना है required to fully saturate the soil. ध्यान से सुनना है, आपको क्या निकालना है? वाटर कंटेंट, बोले तो W निकालना है। कब? Required to fully saturate the soil. Fully saturate का मतलब क्या हो गया? S की वैल्यू 1 हो गई। फुल्ली सैचुरेट मतलब S आपको दे रखा है 1 और आपसे बोला है कि इस सॉइल को फुल्ली सैचुरेट करने के लिए कितना वाटर कंटेंट चाहिए रहेगा। सवाल समझ में आया? A soil sample is having a specific gravity of 2.6 and a void ratio of 0.7. आपको बताना है वाटर कंटेंट परसेंटेज में निकालना है, कर देंगे वो भी। Required to fully saturate the soil, इस सॉइल को पूरी तरीके से सैचुरेट करने के लिए इस सॉइल का वाटर कंटेंट कितना होगा ये निकालना है। तो अगर आप देखें ये जो चार डेटा मुझे दे रखे हैं, इस चार डेटा को मैं बहुत आसानी से इस फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट कर सकता हूं। ये डिराइव किया हुआ है फॉर्मूला हमने, E S is equal to W G. E की वैल्यू दे रखी है 0.78, एस की वैल्यू दे रखी है 1, वाटर कंटेंट पूछ रहा है और स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा है 2.6। तो यहां से वाटर कंटेंट मिला मुझे 0.78 अपॉन 2.6। बोलते चलो भैया, तो can I write the water content will be equal to, ये जो वाटर कंटेंट आपका है that will be equal to 0.78 upon 2.6। तो water content will be equal to, solve करेंगे इसको, दैट इज 0.3। क्योंकि सवाल में बोल रहा है कि भैया परसेंटेज में दे दो वैल्यू, उसका मन था कि परसेंटेज में बताओ, तो 0.3 मतलब कितना हो गया, 30%। This will be your answer, the correct answer will be your B option. बोलो भैया, ये सारी बातें क्लियर हुई? सीधा सिंपल सी बात, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा था, वॉइड रेशियो दे रखा था, पूछ रहा था कितना पानी डाल दूं कि सॉइल आपकी फुल्ली सैचुरेट हो जाए, तो इतना पानी डाल दोगे सॉइल फुल्ली सैचुरेट हो जाएगी। क्लियर? चलिए, ये बहुत ही बेसिक लेवल के सवाल है जिसमें आपको सीधा वैल्यू पुटअप करके आंसर निकालना। फॉर्मूला अगर आपको पता है तो आप आसानी से उसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके आंसर निकाल सकते हैं। यह था आपका क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं, देखते हैं क्या दे रखा है।